इंद्रजाल, हिंदी साहित्य में छायावाद यानी रोमांटिसिज्म के चार स्तंभों में से एक। ध्रुव स्वामिनी, कामायनी, स्कंदगुप्त जैसे उपन्यास, छोटा जादूगर, गुंडा, मधुआ जैसी विलक्षण कहानियाँ और अनेकों कविताओं के रचयिता जयशंकर प्रसाद की लिखी कहानी Kalindi Badola की जुबानी। Kalindi Badola heart to heart में आपका स्वागत है। मैं और आप हमेशा यहाँ इकट्ठा होते हैं ताकि हम हिंदुस्तानी साहित्य का एक ना एक चुनिंदा नगीना मेरी ऑडियो स्टोरी के रूप में शेयर करें। अब ये सारी कहानियाँ बचपन से लेकर आज तक मेरे साथ जुड़ी रही हैं, क्योंकि मेरे फादर विश्वमोहन बडोला की अपनी लाइब्रेरी का ये हिस्सा थी। तो अब मेरी लेगेसी है, मेरी धरोहर है। लेकिन एक और बड़ी लेगेसी जो मेरे फादर से हम बच्चों तक पहुँची है, वो है आवाज़ की लेगेसी। अब जहाँ तक मैं Vishwamohan Badola, V M Badola the artist की बात करूँ, जर्नलिस्ट की बात करूँ, तो एक तो उनका करियर रहा पॉलिटिकल जर्नलिस्ट के रूप में, साठ साल से ऊपर तो उन्होंने काम किया, हम्म? और साथ साथ में पैरेलल में उन्होंने ऑल इंडिया रेडियो के कम से कम 400, 400 से ऊपर रेडियो प्लेज में टाइटल रोल्स किए। उसके अलावा नाइनटीन सिक्सटीज़ में अभियान और देशांतर नाम के दो बहुत पॉपुलर थिएटर मूवमेंट्स की स्थापना हुई। उनके फाउंडर मेंबर्स में से एक विश्वमोहन बडोला थे। मोहन उप्रेती एक बहुत बड़ा नाम उत्तराखंड के रहे हैं। उन्होंने पर्वतीय कला केंद्र की स्थापना की थी, जिसने कुमाऊनी और गढ़वाली ओपेरा को पॉपुलराइज करने में बहुत बड़ा योगदान दिया। पर्वतीय कला केंद्र का एक बड़ा हिस्सा विश्वमोहन बडोला भी थे। उन्होंने कई सारे ओपेराज में टाइटल रोल्स किए। अब उसके अलावा आज जो मैं ख़ास तौर से बात करना चाहती हूँ वो दूरदर्शन के टेलीप्लेस के बारे में। एक ज़माने में दूरदर्शन टेलीप्लेस बहुत पॉपुलर हुआ करते थे। अब नाइनटीन एटीज़ में मधुआ करके एक टेलीप्ले आया था। उसके अलावा कंजूस वगैरह कई प्लेस किए थे मेरे फादर ने, लेकिन मधुआ की बात मैं ख़ास तौर से कर रही हूँ जिसमें शराबी का रोल किया था और बहुत पॉपुलर हुए थे मेरे फादर उसमें। और ये कहानी, मधुआ कहानी लिखी थी जयशंकर प्रसाद जी ने। अब आज जयशंकर प्रसाद जी की बात ऑफ कोर्स मैं कर रही हूँ, उन्हीं की एक कहानी लेकर आई हूँ मैं आपकी और लिए। लेकिन जयशंकर प्रसाद अब हिंदी साहित्य में रोमांटिसिज्म, छायावाद के चार स्तंभ माने जाते हैं: महादेवी वर्मा, सुमित्रा नंदन पंत, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला और जयशंकर प्रसाद। अब चाहे कहानी हो, उपन्यास हो, निबंध हो, कुछ भी हो, जयशंकर प्रसाद जी ने सब लिखा है। ध्रुव स्वामिनी, कामायनी, स्कंदगुप्त, चंद्रगुप्त जैसे उनके बड़े-बड़े उपन्यास बहुत पॉपुलर रहे हैं। उसके अलावा इंद्रजाल, गुंडा, छोटा जादूगर, मधुआ जैसी अनगिनत कहानियां हैं उनकी। लेकिन मैं चाहती हूँ कि जो कहानी मैं आज आपको सुना रही हूँ उसको ध्यान से इसलिए भी सुने कि जयशंकर प्रसाद जी की लेखनी का एक अलग स्टाइल था, उनकी भाषा बिल्कुल अलग थी। उसमें पर्शियन का कोई पुट नहीं होता था, उर्दू के शब्द शामिल नहीं होते थे, एकदम खड़ी विशुद्ध हिंदी बोली होती थी, जो संस्कृताइज्ड हिंदी जो बोलते हैं ना, जिसमें तत्सम और तद्भव शब्द होते हैं, मतलब या तो संस्कृत के ही शब्द होते हैं लिए हुए या संस्कृत से प्रेरित शब्द होते हैं। तो खड़ी बोली थी जयशंकर प्रसाद जी की लेखनी की, और उसको आप एंजॉय ज़रूर करेंगे। और साथ में एंजॉय इसलिए करेंगे कि इंद्रजाल जो मैंने कहानी आज चुनी है आपके लिए, वो तो एक हिंदी मूवी के बराबर है। उसमें हीरो हीरोइन भी है तो विलन भी है तो एक्शन भी है, इमोशन भी है, ड्रामा भी है, सब कुछ है। लेकिन ये आपको पसंद आती है ऑडियो स्टोरी की नहीं आती है, मुझे तो तभी पता चलेगा ना अगर आप मुझे हर प्लेटफॉर्म पे फॉलो करते हैं, सब्सक्राइब करते हैं और मुझे बताते हैं अपने कमेंट्स के ज़रिए। K A L I N D I B A D O L A, Kalindi Badola, बस मेरा नाम याद रखिए। YouTube पर अगर वीडियो देख रहे हैं तो चेक कर लीजिए कि आपने सब्सक्राइब किया है कि नहीं किया है और बेल आइकॉन को प्रेस कीजिए ताकि आगे आने वाले आपको Videos के नोटिफिकेशंस मिलते रहें। अपने कमेंट्स ज़रूर लिखकर छोड़िए और हाँ, मेरे लिंक्स को आगे शेयर कीजिए। Kalindi Badola नाम से ही मैं फेसबुक पर भी हूँ, इंस्टाग्राम पर भी हूँ और मेरे Podcast भी Kalindi Badola नाम से अब अवेलेबल हैं spotify पर, anchorfm पर, गूगल पर, सारे प्लेटफॉर्म्स पर। तो प्लीज़ हर जगह मुझे like कीजिए, फॉलो कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट कीजिए, मेरे लिंक्स को आगे शेयर कीजिए, तभी तो मेरी कहानी दूर तलक जाएगी। Indrajaal, a fantastical tale of love, betrayal, jealousy and all heightened emotions, written by Jaishankar Prasad, one of the four pillars of Chhayavad or Romanticism in Hindi literature and creator of masterpieces like Dhruv Swamini, Skandagupta, Kamayani, Chota Jadugar and Madhua, to name a few. Presented as an audio story by Kalindi Badola. गांव के बाहर एक छोटे से बंजर में कंजरों का दल पड़ा था। उस परिवार में टट्टू, भैंसे और कुत्तों को मिलाकर 21 प्राणी थे। उसका सरदार मैकू लंबी चौड़ी हड्डियों वाला एक अधेड़ पुरुष था। दया माया उसके पास फटकने नहीं पाती थी। उसकी घनी दाढ़ी और मूछों के भीतर प्रसन्नता की हंसी छिपी ही रह जाती। गांव में भीख मांगने के लिए जब कंजरों की स्त्रियां जाती तो उनके लिए मैकू की आज्ञा थी कि कुछ न मिलने पर अपने बच्चों को निर्दयता से गृहस्थ के द्वार पर जो स्त्री ना पटक देगी उसको भयानक दंड मिलेगा। उस निर्दय झुंड में गाने वाली एक लड़की थी और एक बांसुरी बजाने वाला युवक। ये दोनों भी गा बजाकर जो पाते वो मैकू के चरणों में लाकर रख देते। फिर भी गोली और बेला की प्रसन्नता की सीमा न थी। उन दोनों का नित्य संपर्क ही उनके लिए स्वर्गीय सुख था। इन घुमक्कड़ों के दल में ये दोनों विभिन्न रुचि के प्राणी थे। बेला बेड़न थी। मां के मर जाने पर अपने शराबी और अकर्मण्य पिता के साथ वो इन कंजरों के हाथ लगी। अपनी माता के गाने बजाने का संस्कार उसकी नस नस में भरा था। वो बचपन से ही अपनी माता का अनुकरण करते हुए अलापती रहती। शासन की कठोरता के कारण कंजरों का डाका और लड़कियों के चुराने का व्यापार बंद हो चला था। फिर भी मैकू अवसर से नहीं चूकता, अपने दल की उन्नति में बराबर लगा ही रहता। इस तरह गोली के बाप के मर जाने पर जो एक चतुर नट था, मैकू ने उसकी खेल की पिटारी के साथ गोली पर भी अधिकार जमाया।
गोली महुअर तो बजाता ही था, पर बेला का साथ होने पर उसने बांसुरी बजाने में अभ्यास किया। पहले तो उसकी नट विद्या में बेला भी मनोयोग से लगी, किंतु दोनों को भानुमति वाली पिटारी ढोकर दो चार पैसे कमाना अच्छा न लगा। दोनों को मालूम हुआ कि दर्शक उस खेल से अधिक उसका गाना पसंद करते हैं तो दोनों का झुकाव उसी ओर हुआ। पैसा भी मिलने लगा। इन नवागंतक बाहरियों की कंजरों के दल में प्रतिष्ठा बढ़ी। बेला सांवली थी, जैसे पावस की मेघमाला में छिपे हुए आलोक पिंड का प्रकाश निखरने की अदम्य चेष्टा कर रहा हो, वैसे ही उसका यौवन सुगठित शरीर के भीतर उद्वेलित हो रहा था। गोली के स्नेह की मदिरा से उसकी कजरारी आँखें लाली से भरी रहती। वो चलती तो थिरकती हुए, बातें करती तो हंसती हुई। एक मिठास उसकी चारों ओर बिखरी रहती। फिर भी गोली से अभी उसका ब्याह नहीं हुआ था। गोली जब बांसुरी बजाने लगता तब बेला के साहित्यहीन गीत जैसे प्रेम के माधुर्य की व्याख्या करने लगते। गाँव के लोग उसके गीतों के लिए कंजरों को शीघ्र हटाने का उद्योग नहीं करते। जहाँ अपने सदस्यों के कारण कंजरों का वो दल घृणा और भय का पात्र था, वहाँ गोली और बेला का संगीत आकर्षण के लिए पर्याप्त था। किंतु इसी में एक व्यक्ति का अवांछनीय सहयोग भी आवश्यक था। वो था भूरे। छोटी सी ढोल लेकर उसे भी बेला का साथ देना पड़ता। भूरे सचमुच भूरा भेड़िया था। गोली अधरों से बांसुरी लगाए अर्धनिमीलित आँखों के अंतराल से बेला के मुख को देखता हुआ जब हृदय की फूंक से बाँस के टुकड़े को अनुप्राणित कर देता, तब विकट घृणा से ताड़ित होकर भूरे की भयानक थाप ढोल पर पड़ जाती। क्षण भर के लिए जैसे दोनों चौंक पड़ते। उस दिन ठाकुर के गढ़ में बेला का दल गाने के लिए गया था। पुरस्कार में कपड़े और रुपए तो मिले ही थे, बेला को एक अंगूठी भी मिली। मैं को उन सबको देखकर प्रसन्न हो रहा था। इतने में सिरकी के बाहर कुछ हल्ला सुनाई पड़ा। मैकू ने बाहर आकर देखा कि भूरे और गोली में लड़ाई हो रही थी। मैकू के कर्कश स्वर से दोनों भयभीत हो गए। गोली ने कहा, मैं बैठा था, भूरे ने मुझको गालियाँ दी, फिर फिर भी मैं ना बोला, इस पर उसने मुझे पैर से ठोकर लगा दी। और यह समझता है कि मेरी बांसुरी के बिना बेला गा ही नहीं सकती। मुझसे कहने लगा कि आज तुम ढोलक बेताल बजा रहे थे। भूरे का कंठ क्रोध से भर्राया हुआ था।
मैकू हंस पड़ा। वो जानता था कि गोली युवक होने पर भी सुकुमार और अपने प्रेम की माधुरी में विह्वल, लजीला और निरीह था। अपने को प्रमाणित करने की चेष्टा उसमें थी ही नहीं। वो आज जो कुछ उग्र हो गया, इसका कारण है केवल भूरे की प्रतिद्वंद्वता। बेला भी वहाँ आ गई थी। उसने घृणा से भूरे की ओर देखकर कहा तो क्या तुम सचमुच आज बेताल नहीं बजा रहे थे? मैं बेताल ना बजाऊँगा तो दूसरा कौन बजाएगा? अब तो तुमको नए यार न मिले हैं बेला। तुमको मालूम नहीं है कि तेरे बाप ने मुझसे तेरा ब्याह ठीक करा रखा है। इसी बात पर मैंने अपना नेपाली का दोगला टट्टू उसे दे दिया था, जिस पर अब भी तू चढ़कर चलती है। भूरे का मुँह क्रोध के झाग से भर गया था। वो और कुछ भी बकता, किंतु मैकू की डांट पड़ी। सब चुप हो गए। उस निर्जन प्रांत में जब अंधकार खुले आकाश के नीचे तारों से खेल रहा था, तब बेला बैठी कुछ गुनगुना रही थी। कंजरों की झोपड़ियों के पास ही पलाश का छोटा सा जंगल था। उनमें बेला के गीत गूंज रहे थे। जैसे कमल के पास मधुकर को जाने से कोई नहीं रोक सकता, उसी तरह गोली भी कम मानने वाला था। आज उसके निरीह हृदय में संघर्ष के कारण आत्मविश्वास का जन्म हो गया था। अपने प्रेम के लिए, अपने वास्तविक अधिकार के लिए झगड़ने की शक्ति उत्पन्न हो गई थी। उसका छुरा कमर में था, हाथ में बांसुरी थी। बेला की गुनगुनाहट बंद होते ही बांसुरी में गोली तान को दोहराने लगा। दोनों वन विहंगम की तरह उस अंधेरे कानन में किलकारने लगे। आज प्रेम के आवेश ने आवरण हटा दिया था। वो नाचने लगे। आज तारों की क्षीण ज्योति में हृदय से हृदय मिले, पूर्ण आवेग में। आज बेला के जीवन में यौवन का और गोली के हृदय में पौरुष का प्रथम उन्मेष था। किंतु भूरा भी वहाँ आने से नहीं रुका। उसके हाथ में भी भयानक छुरा था। आलिंगन में आबद्ध बेला ने चीत्कार किया। गोली छटक कर दूर जा खड़ा हुआ, किंतु घाव ओछा लगा। बाघ की तरह झपट कर गोली ने दूसरा वार किया। भूरे संभाल ना सका। फिर तीसरा वार चलाना ही चाहता था कि मैकू ने गोली का हाथ पकड़ लिया। वो सर नीचे किए खड़ा रहा। मैकू ने कड़क कर कहा, बेला, भूरे से तुझे ब्याह करना ही होगा। ये खेल अच्छा नहीं है। उसी क्षण सारी बातें गोली के मस्तक में छाया चित्र सी नाच उठी। उसने छुरा धीरे से गिरा दिया। उसका हाथ छूट गया। जब बेला और मैकू भूरे का हाथ पकड़कर चले गए, तब गोली कहाँ जा रहा है, इसका किसी को ध्यान न रहा।
कंजर परिवार में बेला भूरे की स्त्री माने जाने लगी। बेला ने भी सिर झुकाकर इसे स्वीकार कर लिया। परंतु उसे पलाश के जंगल में संध्या के समय जाने से कोई नहीं रोक सकता था। उसे जैसे सायकाल में एक हल्का सा उन्माद सा हो जाता। भूरे या मैकू भी उसे वहाँ जाने से रोकने में असमर्थ थे। उसकी दृढ़ता भरी आँखों से घोर विरोध नाचने लगता। बरसात का आरंभ था। गाँव की ओर से पुलिस के पास कोई विरोध की सूचना भी नहीं मिली थी। गाँव वालों की छुरी हसिया और काठ कबाड़ के कितने ही काम बनाकर वो लोग पैसे ले लेते थे। कुछ अन्न यूँ भी मिल जाता था। चिड़िया पकड़कर पक्षियों का तेल बनाकर जड़ी बूटी की दवा तथा उत्तेजक औषधियों और मदिरा का व्यापार कर कंजरों ने गाँव तथा गढ़ के लोगों से सद्भाव भी बना रखा था। सबके ऊपर आकर्षक बांसुरी जब उसके साथ नहीं बजती थी, तब भी बेला के गले में एक ऐसी नई तीस उत्पन्न हो गई थी, जिसमें बांसुरी का स्वर सुनाई पड़ता था। आप सुन रहे हैं इंद्रजाल, जयशंकर प्रसाद की लिखी कहानी Kalindi Badola की जुबानी। अंतर में भरे हुए निष्फल प्रेम से युवती का सौंदर्य निखर आया था। उसकी कटाक्ष अलस, गति मदिर और वाणी झंकार से भर गई थी। ठाकुर साहब के गढ़ में उसका गाना प्राय हुआ करता था। छींट का घाघरा और चोली उस पर गोटे से ढकी हुई ओढ़नी सहज ही खिसकती रहती। कहना ना होगा कि आधा गाँव उसके लिए पागल था। बालक पास से, युवक ठीक ठिकाने से और बूढ़े अपनी मर्यादा, आदर्शवादिता की रक्षा करते हुए दूर से उसकी तान सुनने के लिए, एक झलक देखने के लिए घात लगाए रहते। गढ़ के चौक में जब उसका गाना जमता तो दूसरा काम करते हुए कुछ भी और आड़ में मनोयोग से और कनखियों से ठाकुर उसे देख लिया करते। मैकू घाघ था, उसने ताड़ लिया। उस दिन संगीत बंद होने पर पुरस्कार मिले जाने पर और भूरे के साथ बेला के गढ़ के बाहर जाने पर भी मैकू वहीं थोड़ी देर खड़ा रहा। ठाकुर ने उसे देखकर पूछा, क्या है? सरकार, कुछ कहना है। क्या? ये छोकरी इस गाँव से जाना नहीं चाहती, उधर पुलिस तंग कर रही है। जाना नहीं चाहती क्यों? अब वो तो घूम घाम कर गढ़ में आ जाती है, खाने को मिल जाता है। मैकू आगे की बात चुप होकर कुछ कुछ संकेत भरी मुस्कुराहट से कह देना चाहता था। ठाकुर के मन में हलचल होने लगी। उसे दबाकर प्रतिष्ठा का ध्यान करके ठाकुर ने कहा तो मैं क्या करूँ? सरकार, वो तो साँझ होते ही पलाश के जंगल में अकेली चली जाती है, वहीं बैठी हुई बड़ी देर रात तक गाना गाया करती है। हम्म एक दिन सरकार अगर धमका देना तो हम लोग उसे ले देकर आगे कहीं चले जाएँ।
अच्छा मैकू जाल फैलाकर चला आया। एक हज़ार की बोहनी की कल्पना करते वो अपनी सिरकी में बैठा हुक्का गुड़गुड़ाने लगा। बेला के सुंदर अंग की मेघमाला प्रेम राशि की रजत रेखा से उद्भासित हो उठी थी। उसके हृदय में ये विश्वास जम गया था कि भूरे के साथ घर बसाना, गोली के प्रेम के साथ विश्वासघात करना है। उसका वास्तविक पति तो गोली ही है। बेला में ये उच्छृंखल भावना विकट तांडव करने लगी। उसके हृदय में वसंत का विकास था। उमंग में मलयानिल की गति थी। कंठ में वनस्थली की काकली। आँखों में कुसुमोत्सव था और प्रत्येक आंदोलन में परिमल का उद्गार था। उसकी मादकता बरसाती नदी की तरह वेगवती थी। आज उसने अपने जूड़े में जंगली करौंदों के फूलों की माला लपेटकर भरी मस्ती में जंगल की ओर चलने के लिए पैर बढ़ाया तो भूरे ने डांट कर कहा, कहाँ चली? यार के पास, उसने छूटते ही कहा। बेला के सहवास में आने पर अपनी लघुता को जानते हुए मसोस कर भूरे ने कहा, तू खून कराए बिना चैन नहीं लेगी। बेला की आँखों में गोली का और उसके परिवर्धमान प्रेमांकुर का चित्र था, जो उसके हट जाने पर विरह जल से हरा भरा हो उठा था। बेला पलाश के जंगल में अपने बिछड़े हुए प्रियतम के उद्देश्य से दो चार विरह वेदना की तानों की प्रतिध्वनि छोड़ आने का काल्पनिक सुख नहीं छोड़ सकती थी। उस एकांत संध्या में बरसाती झिल्लियों की झनकार से वायुमंडल गूंज रहा था। बेला अपने परिचित पलाश के नीचे बैठकर गाने लगी। चिन्हित ना ही बदल गए नैना। ऐसा मालूम होता था कि सचमुच गोली उस अंधकार में अपरिचित की तरह मुँह फिराकर चला आ रहा है। बेला की मनोवेदना को पहचानने की क्षमता उसने खो दी है। बेला का एकांत में विरह निवेदन उसकी भाव प्रवणता को और भी उत्तेजित करता था। पलाश का जंगल उसकी कातर कुहुक से गूंज रहा था। सहसा उस निस्तब्धता को भंग करते हुए घोड़े पर सवार ठाकुर साहब वहाँ आ पहुँचे। अरे बेला, तू यहाँ क्या कर रही है? बेला की स्वर लहरी रुक गई थी। उसने देखा ठाकुर साहब, महत्व का संपूर्ण चित्र, कई बार जिसे उसने अपने मन की असंयत कल्पना में दुर्गम शैल श्रृंग समझकर अपने भ्रम पर अपनी हँसी उड़ा चुकी थी। वो सकुचाकर खड़ी हो गई। बोली नहीं, मन में सोच रही थी। गोली को छोड़कर भूरे के साथ रहना क्या उचित है? और नहीं तो फिर ठाकुर ने कहा तो तुम्हारे साथ कोई और नहीं? कोई जानवर निकल आवे तो?
बेला खिलखिलाकर हंस पड़ी। ठाकुर का प्रमाद बढ़ चला था। घोड़े से झुककर उसका कंधा पकड़ते हुए पूछा, चलो, तुमको पहुँचा दें? उसका शरीर काँप रहा था और ठाकुर आवेश में भर रहे थे। उन्होंने कहा, बेला, मेरे यहाँ चलोगी? भूरे मेरा पति है। बेला के इस कथन में भयानक व्यंग था। वो भूरे से छुटकारा पाने के लिए तरस रही थी। उसने धीरे से अपना सर ठाकुर की जांग से सटा दिया। एक क्षण के लिए दोनों ही चुप थे। फिर उसी समय अंधकार में दो मूर्तियों का प्रादुर्भाव हुआ। कठोर कंठ से भूरे ने पुकारा, बेला! ठाकुर सावधान हो गए थे। उनका हाथ बगल की तलवार की मूठ पर जा पड़ा। भूरे ने कहा, जंगल में किस लिए तू आती थी, ये मुझे आज मालूम हुआ। चल तेरा खून पिए बिना ना छोड़ूँगा। ठाकुर के अपराध का आरंभ तो उनके मन में हो ही चुका था। उन्होंने अपने को छिपाने का प्रयत्न छोड़ दिया। कड़क कर बोले, खून करने से पहले अपनी बात भी सोच लो। तुम मुझ पर संदेह करते हो तो ये तुम्हारा भ्रम है। मैं तो अब मैकू आगे आया। उसने कहा, सरकार, बेला आप कंजरों के दल में नहीं रह सकेगी। तो तुम क्या कहना चाहते हो? ठाकुर साहब अपने में आ रहे थे, फिर भी घटना चक्र से विवश थे। अब तो ये आपके पास रह सकती है। भूरे इसे लेकर हम लोगों के संग नहीं रह सकता। मैकू पूरा खिलाड़ी था। उसके सामने उस अंधकार में रुपए चमक रहे थे। ठाकुर को अपने अहंकार का आश्रय आश्रय मिला। थोड़ा सा विवेक जो उस अंधकार में झिलमिला रहा था बुझ गया। उन्होंने कहा, तब तुम क्या चाहते हो? एक हज़ार। चलो मेरे साथ। कहकर बेला का हाथ पकड़कर ठाकुर ने घोड़े को आगे बढ़ाया। भूरे कुछ भुनभुना रहा था, पर मैकू ने उसे दूसरी ओर भेजकर ठाकुर का संग पकड़ लिया। बेला रिकाब पकड़े चल रही थी। दूसरे दिन कंजरों का दल उस गाँव से चला गया। ऊपर की घटना को कई साल बीत गए। बेला ठाकुर साहब की एकमात्र प्रेमिका मानी जाती है। अब उसकी प्रतिष्ठा अन्य कुलवधुओं की तरह होने लगी है। नए उपकरणों से उसका घर सजाया गया है। उस्तादों से गाना सीखा है। गढ़ के भीतर ही उसकी छोटी सी साफ़ सुथरी हवेली है। ठाकुर साहब की उमंग की रातें वही कटती हैं। फिर भी ठाकुर कभी कभी प्रत्यक्ष देख पाते कि बेला उनकी नहीं है। वो न जाने कैसे एक भ्रम में पड़ गए। बात निभाने की आ पड़ी है।
एक दिन एक नट आया। उसने अनेक तरह के खेल दिखलाए। उसके साथ एक स्त्री थी, वो घूंघट ऊँचा नहीं करती थी। खेल दिखलाकर जब अपनी पिटारी लेकर जाने लगा तो कुछ मनचले लोगों ने पूछा, क्यों जी, तुम्हारी स्त्री कोई खेल नहीं करती क्या? करती तो है सरकार, फिर किसी दिन दिखलाऊँगा, कहकर वो चला गया। किंतु उसकी बांसुरी की धुन बेला के कानों में उन्माद का आह्वान सुना रही थी। पिंजरे की वन विहंगनी को वसंत की फूली हुई डाली का स्मरण हो आया था। दूसरे दिन गढ़ में भारी जमघट लगा। गोली का खेल जम रहा था। सब लोग उसके हस्त कौशल में मुग्ध थे। सहसा उसने कहा, सरकार, एक बड़ा भारी दैत्य आकाश में आ गया है। मैं उससे लड़ने जाता हूँ। मेरी स्त्री की रक्षा आप लोग कीजिएगा। गोली ने एक डोरी निकालकर उसको ऊपर आकाश की ओर फेंका। वो सीधी तन गई। सबके देखते देखते गोली उसी के सहारे आकाश में चढ़कर अदृश्य हो गया। सब लोग मुग्ध होकर भविष्य की प्रतीक्षा कर रहे थे। किसी को यह ध्यान नहीं रहा कि स्त्री कहाँ है। गढ़ के फाटक की ओर सबकी दृष्टि फिर गई। गोली लहू से रंगा चला आ रहा था। उसने आकर ठाकुर को सलाम किया और कहा, सरकार, मैंने उस दैत्य को हरा दिया। अब तो मुझे इनाम मिलना चाहिए। सब लोग उस पर प्रसन्न होकर पैसे रुपयों की बौछार करने लगे। उसने झोली भरकर इधर उधर देखा, फिर कहा, सरकार, मेरी स्त्री अब मिलनी चाहिए, मैं भी। किंतु ये क्या? वहाँ तो उसकी स्त्री का पता नहीं। गोली सिर पकड़कर शोक मुद्रा में बैठ गया। जब खोजने पर उसकी स्त्री नहीं मिली तो उसने चिल्लाकर कहा यह अन्याय इस राज्य में नहीं होना चाहिए। मेरी सुंदरी स्त्री को ठाकुर साहब ने गढ़ के भीतर कहीं छिपा दिया। मेरी योगिनी कह रही है। सब लोग हंसने लगे। लोगों ने समझा, ये कोई दूसरा खेल दिखलाने जा रहा है। ठाकुर ने कहा तो जा, तू अपनी सुंदर स्त्री मेरे गढ़ में से खोज ला। अंधकार होने लगा था। उसने जैसे घबरा कर चारों ओर देखने का अभिनय किया। फिर आँख मूंद कर सोचने लगा। लोगों ने कहा, खोजता क्यों नहीं? कहाँ है तेरी सुंदर स्त्री? तो जाऊँ ना सरकार? हाँ हाँ जाता क्यों नहीं? ठाकुर ने भी हंसकर कहा। गोली नई हवेली की ओर चला। वो निशंक भीतर चला गया। बेला बैठी हुई तन्मय भाव से बाहर की भीड़ झरोके से देख रही थी। जब उसने गोली को समीप आते देखा तो वो कांप उठी। कोई दासी वहाँ न थी। सब खेल देखने में लगी थी। गोली ने पोटली फेंक कर कहा, बेला, जल चलो।
बेला के हृदय में तीव्र अनुभूति जाग उठी थी। एक क्षण में उस दीन भिखारी की तरह जो एक मुट्ठी भीख के बदले अपना समस्त आशीर्वाद दे देना चाहता है, वो वरदान देने के लिए प्रस्तुत हो गई। मंत्र मुग्ध की तरह बेला ने उस ओढ़नी का घूंघट बनाया। वो धीरे धीरे उसके पीछे भीड़ में आ गई। तालियाँ पिटी, हँसी का ठहाका लगा। वही घूंघट, ना खुलने वाला घूंघट सायकालीन समीर से हिलकर रह जाता था। ठाकुर साहब हंस रहे थे। गोली दोनों हाथों से सलाम कर रहा था। रात हो चली थी। भीड़ के बीच गोली बेला को लिए जब फाटक के बाहर पहुँचा, तब एक लड़के ने आकर कहा, एक्का ठीक है। तीनों सीधे उस पर जाकर बैठ गए और एक्का वेग से चल पड़ा। अभी ठाकुर साहब का दरबार जम रहा था और नट के खेलों की प्रशंसा हो रही थी। आप सुन रहे हैं इंद्रजाल, जयशंकर प्रसाद की लिखी कहानी Kalindi Badola की जुबानी। Kalindi Badola heart to heart में मैंने आज अपनी ऑडियो स्टोरी के रूप में आपको सुनाई जयशंकर प्रसाद जी की लिखी कहानी इंद्रजाल। ये इनकी बहुत पॉपुलर कहानियों में से एक है और जयशंकर प्रसाद जी के बारे में मैंने आपको बताया, हमारे हिंदी साहित्य में छायावाद, रोमांटिसिज्म के चार स्तंभ माने जाते हैं, फोर पिलर्स। उनमें से एक महादेवी वर्मा, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, सुमित्रा नंदन पंत और चौथे जयशंकर प्रसाद जी। तो इंद्रजाल ये जो कहानी है जिसमें मैंने आपको पहले भी बोला था कि भाई हीरो भी है, हीरोइन भी है, विलन भी है, एक्शन है, ड्रामा है, इमोशन है, सब कुछ है। आपको कैसे लगी ये कहानी मुझे तभी पता चलेगा अगर आप अपना रिएक्शन, अपना फीडबैक ज़रूर देंगे। K A L I N D I B A D O L A, Kalindi Badola मेरा नाम याद रखिए। अगर YouTube पर मेरा वीडियो देख रहे हैं तो प्लीज़ चेक कर लीजिए, सब्सक्राइब का बटन आपने प्रेस कर दिया है कि नहीं, और साथ ही साथ जो बेल आइकॉन है उसको प्रेस करेंगे तो आगे आने वाले Videos की नोटिफिकेशन आपको मिलेगी। प्लीज़ अपने कमेंट्स ज़रूर छोड़िए, अपने लिंक्स जो है मेरे आगे ज़रूर शेयर करिए। फेसबुक और इंस्टाग्राम पर Kalindi Badola नाम से मैं हूँ और मेरा podcast Kalindi Badola अवेलेबल है spotify पर, anchorfm पर, गूगल और सारे प्लेटफॉर्म्स पर। तो सब जगह आप प्लीज़ मुझे लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, फॉलो कीजिए, अपने कमेंट्स, अपना फीडबैक दीजिए और मेरे लिंक्स को आगे शेयर कीजिए, तभी तो मेरी कहानी दूर तक जाएगी। इंद्रजाल हिंदी साहित्य में छायावाद यानी रोमांटिसिज्म के चार स्तंभों में से एक। ध्रुव स्वामिनी, कामायनी, स्कंदगुप्त जैसे उपन्यास, छोटा जादूगर, गुंडा, मधुआ जैसी विलक्षण कहानियाँ और अनेकों कविताओं के रचयिता जयशंकर प्रसाद की लिखी कहानी Kalindi Badola की जुबानी।
Indrajaal, a fantastical tale of love, betrayal, jealousy, and all heightened emotions, written by Jaishankar Prasad, one of the four pillars of Chhayavad or Romanticism in Hindi literature and creator of masterpieces like Dhruv Swamini, Skandagupta, Kamayani, Chota Jadugar, and Madhua, to name a few. Presented as an audio story by Kalindi Badola.